हेलो आज हम लोग बहुत इंपोर्टेंट टॉपिक पे चर्चाय करने वाले आप इस वीडियो में अगर आ गए हैं तो मैं आपको पूरा सैटिफेक्शन दोंगी कि आपको यह क्रीम लेना है या फिर नहीं और यह सच में कैसा वर्क करता है और इसके क्या फाइदे और क्या नुकसान है ईलर्जीज और किस सकीन टाइप के लिए बेस्ट है फिर मैं यह भी बताओंगी कि इसको यूज कैसे करना है और किस टाइम इसे यूज करना है यह सारी चीजह हम लोग इस वीडियो में जानने वाले हैं इसके नुकसान फाइदे इसके बारे में पिर जानने व क्योंकि इस वीडियो के लिए मुझे बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि मैं प्लीज इस वाले टॉपिक पर वीडियो बनाई है मुझे स्क्रीम का रिव्यू चाहिए इसका रिव्यू करते हूं बच मुझे थोड़ा टाइम इसलिए लग गया क्योंकि आप लोग को तो पता ह या अगर आप मेरे पुराने सब्सक्राइबर हैं तो आपको पता होगा कि मैं कभी भी किसी भी फेस पे लगाने वाले स्किन पे लगाने वाली चीजों को पहले अपने उपर यूज करते हूं देन फिर मैं उसका रिव्यू देती हूं ताकि मैं आपको गलत ची सज़ेस्ट तो इसलिए मैंने इसको थोड़ा रिव्यू करने में टाइम लगा दिया और इसको यूज करने के बाद यानि की चार महीने से यूज करने के बाद मैंने इसका रिव्यू बनाने का सोचा है और अभी मैं रिजल्ट के साथ यहां पे हों कि मुझे कैसा यह मेरी स्किन पे वर तो दोनों का रिजल्ट मैं अभी आपको बताने वाले हूँ तो वीडियो के लास तक बने रहेगा और अगर आप इस चानल पे नहीं है तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब कर लीजे और नोटिफिकेशन बेल को अन कर लीजे तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं इस क्री क्रीम के बारे में तो ये क्रीम का नाम जो है वो है मैडी सेलिक क्रीम और मतलब कीसे मलम भी कह सकते हो आप 20 ग्राम का आता है और ओंटमेंट इसमें इशे मैंशन किया हूआ है टॉर्क नाम की कंपनी बनाती है 150 रूपीज बट डेफिनेटल आपको अगर अच्छे स्टोर आप जाते हो तो आपको आफ मिल जाता है सेल्फ लाइफ इसकी टू इयर्स की है 2022 में बनाया 24 में ये एकस्पायर हो जाएगा और और सारी चीजे भी आपको डीटेल में दिख रही होंगी क्योंकि मैंने एकदम जूम करके दिखाया है आपको सारी चीजे फिर अगर हम बात कर लें इसके पाकेजिंग की तो यही काड़ बोड के डबे में आता है और मेडिकल स्टोर पर यह मिलता है अब यहाँ पर देख सकते हो कि क्या क्या चीजे इसमें मिलाई गई है उसमें से बात करें सिलिसलिक एसीड की जो की इसमें सबसे जादा मात्रा में यूज किया गय बाकी का जो इंगेडियन्ट है वो थोड़ा थोड़ा यूज किया गया है तो वो उतना इंपॉर्टिंट नहीं है पर फिर भी अगर आप चाहें तो सर्च करके उसके बारे में भी पढ़ सकते हैं इसके इंडिकेशन की तो इसमें लिखा हुआ है कि एकजीमा नापकीन रै अगर अगर हम बात करें कि कहीं ब fear करने थे सरे कि नहीं को साफ करने यह सारी चीज़ें यहां पर कहीं भी mention नहीं है बड़ अगर हम इस पाकजिंग को देखते हैं तो इस पर फेस का पाकेजिंग जिसके वज़े से इसे बाइक का रशा बीध एक slis करते हम लोग इसे परचिस करते हैं कि यह फेर इसक्न करेगा ऐसे ही सकीन को क्लियर कर देगा। इसके बॉहँको हिभार किया तो यह हमारी से कि पर बहुत यह उच्छा वर्क किया थे हैं। तो इसको यूज करने से पहले कुछ इंस्ट्रक्शन्स आपको फॉलो करने चाहिए जो कि मैं आभी आपको बताने वाले हूं तो ध्यान से सुनिये इस इंस्ट्रक्शन के साथ इस क्रीम को यूज़ करोगे तो साइध आपको ऐलर्जी या फिर कोई प्रॉब्लम नहीं होगी तो सबसे पहले तो हम यूज़ेज भी बता देते हैं आपको इसको यूज़ करना है आपको नाइट टाइम है को आपको यूज़ करने के बाद और अगर आप टाइवं पी उस करने जाए लगा लेज़े और फिर आप सोज़ आए तो इस्तमाल करने के बाद गरम चीज आपके स्किन पे और अच्छा थो आपके तो आपको खोग नारी ऴॉर्क करेगा। और फीमर में लिद्वा केक स्क्षाः साथ पहले दूप है। इसलिए अपको आपको खाव जियान देना है। तो इसलिए आपको दूप में नि wiping निकल ना है। और अगर आप नाइट टाइम में यूज कर रहो तो दूप में जाने से पहले इसको वास कर लेना है और फिर अगर हम बात करें कि इसके साथ नहीं सोप प्याता है इसी कंपनी का इसी नाम के साथ मेडिसलिक ओइन्टमेंट तो उसके बारे में भी अगर आपको रीव्यू चा करता है कोई भी चीज तो इसलिए मैं आपसे कहूंगी कि आप अपने रिस्क पेस से यूज करें क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसा भी कहते हैं कि यह सारे क्रीम्स होते हैं वह आपकी स्किन को काला करने लगते हैं गोरा करने की बजाय और आपके इसकिन को प्रॉबलम्स दे तो बहुत दिनों तक एडिक्टेड नहीं होना चाहिए इसके बाद जब अच्छा रिजल्ट आपको मिल जाए फिर आपको इसको उसे चोड़ देना चाहिए फिर आप सम्टाइम्स बाद में फिर कर सकते हो तो ऐसे रहना चाहिए आप खुड डिसाइड करिए क्योंकि मैंने सब कुछ बता दिया आपको बाकी के जो बाते सुनने को मिलती है कि स्किन काली हो जाएगी प्रॉब्लम हो जाएगा रैसेज हो जाएंगे पिंपल्स हो जाएंगे तो यह सारे प्रॉब्लम सायद होगा की नहीं होगा मुझे नहीं पता बट हम लोगों पर ऐसा कुछ नहीं अगर आपकी sensitive skin है तो आप यूज ना करें मुझे ऐसा लगता है बट फिर भी अगर आप यूज करते हो तो आप अपने रिस्क पर यूज करो तो यह था हमारा आज का review medicellic ointment cream का जो कि मैंने अपने सारी चीजे बता दी है जो जो चीजे मैं जानती थी मुझे जानकारी थी बट अगर कोई चीज शूट गई है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ लीजेगा मैं definitely reply कर दूंगे अगर आपको इसके soap का भी review चाहिए तो आप उसके ल वीडियो में तप्टा के लिए take care